स्वागत है आपका विदर्भ की बात में। विदर्भ की बात में आज बात करेंगे विदर्भ राज्य की। जी हाँ बिल्कुल, विदर्भ की बात जो हमारा जो चैनल है VKB न्यूज़, वो विदर्भ की बात करता है और विदर्भ राज्य से जुड़ी हुई अगर बात ना की जाए तो और भी क्या बात है। आ, कल की अगर बात की जाएगी तो कल नववर्ष का पहला दिन था, एक जनवरी 2024 का दिन था और कल एक बहुत बड़ा आंदोलन विदर्भवादियों ने नागपुर में खड़ा किया। उसके बाद से चारों तरफ उनकी चर्चाएं हो रही है। क्या रीजनल मीडिया, क्या नेशनल मीडिया, क्या लोकल मीडिया, हर समाचार पत्रों में विदर्भ राज्य आंदोलन की चर्चा है। उसमें युवा नेतृत्व भी था, उसमें वृद्ध नेतृत्व भी था, कई सीनियर लोग भी थे, कई पूर्व विधायक भी थे और कई ऐसे चेहरे थे जो विदर्भ राज्य की मांग बरसों से उठा रहे हैं। विदर्भ राज्य की जब भी बात आती है तो विदर्भ को हमेशा पिछड़ा क्षेत्र कहा जाता है, लेकिन जो राजनेता आज कुर्सी पर है, जो सत्ता में है, वो आज विदर्भ के विकास की बात करते हैं। लेकिन विदर्भ राज्य समिति या विदर्भ राज्य आंदोलन समिति के जो लोग वर्षों से जुड़े हुए हैं, उनको ये बात कतई ही अच्छी नहीं लगती, क्योंकि उनको पृथक विदर्भ चाहिए, मतलब विदर्भ राज्य अलग चाहिए। छोटे राज्य विकास की दृष्टि से हमेशा महत्वपूर्ण होते हैं और हमेशा सफल होते हैं, जैसे तेलंगाना का उदाहरण हमने देखा और कई सारे छोटे राज्य हैं जो आज अपने बेस पर तरक्की कर रहे हैं, लेकिन विदर्भ को महाराष्ट्र से अलग नहीं किया जा रहा है। इसका दुख विदर्भवादियों में आज हमारे साथ मौजूद है वामनराव चटप, एडवोकेट हैं, वो कई वर्षों से हमारे विदर्भ के आंदोलन से जुड़े हुए, तीन बार के विधायक रह चुके हैं और विदर्भ राज्य आंदोलन समिति के आप अध्यक्ष हैं। सर, आपका स्वागत है। हमारे साथ है मुकेश मासुरकर, युवा नेतृत्व है विदर्भ राज्य के और कई कई आंदोलन में वो सहभागी हुए हैं। हमारे साथ है अरुण केदार सर, विदर्भ की प्रखर आवाज और पूर्व विदर्भ के अध्यक्ष है, वो इस आंदोलन से जुड़े हुए और कई सारे आंदोलन में अपनी भूमिका निभा चुके हैं। और हमारे साथ है तात्या साहेब मते, जो कि कोर कमेटी के सदस्य हैं और आज पहली बार उनसे हम रूबरू हो रहे हैं, क्योंकि कई आंदोलन में वो तो शामिल रहे, लेकिन ये जो तीन चार जो चेहरे हैं वो हमेशा हमें दिखाई देते हैं। हालांकि एक वक्त ऐसा था कि राम नेवले जो थे, जो स्वर्गीय राम नेवले है, वो हमारे बीच में नहीं है। उन्होंने काफ़ी आंदोलन खड़े किए थे चटप साहब के साथ, केदार साहब के साथ, मुकेश के साथ और तात्या साहब के साथ, लेकिन आज वो हमारे बीच में नहीं। लेकिन उसके बाद में कल का जो आंदोलन हुआ वो सब पर भारी पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं जो लोग विदर्भ राज्य की मांग करते करते गद्दी पर बैठ गए, जिन्होंने सियासन हासिल किया, उसके बाद में ये आंदोलन कहीं न कहीं लोगों के जहन में अभी चढ़ चुका है। सीधे बात करते हैं एडवोकेट वामन चटप सर से। सर, कल का जो आंदोलन था, क्या बताने की कोशिश की गई विदर्भ राज्य की तरफ से और जिस तरह से आंदोलन हुआ, सबसे पहले प्रतिक्रिया क्या?
एक तो बात सीधी है, पाँच दिन के अनशन को गवर्नमेंट ने नज़रअंदाज किया।
और इस ये आंदोलन अनशन बंद होने के बाद उसको हाईलाइट करने के लिए हमारे पास दूसरा कोई अल्टरनेटिव नहीं था। और 31 दिसंबर हमने अल्टीमेटम दिया था, करेंगे मरेंगे या जेल में सड़ेंगे। तो अब करना हो गया, मरने का प्रयास हो गया, थर्टी फर्स्ट आग समाप्त हो गया और 1 जनवरी आने के बाद जेल में जाने का ये एक प्रयास था हमारा। और हमने सभी साथियों को विनती किया और भगवान भी जहाँ देता है वहाँ छप्पर फाड़ के। मीडिया ने ये बार आंदोलन काफ़ी उठाया और हमारे साथी काफ़ी आए। मुझे, मैं तो अब तो एक भाषा में बोलता हूँ कि बिगड़े जमाना आज पहली तारीख है, ऐसा बोला था मैंने। और, और मुझे न-, अ, विदर्भ राज का सूरज नि-, अ, निकलती दिख रहा है।
ये दस्तक थी, अ, नववर्ष की पहली ही सुबह, अ, जब, अ, इतने उग्र तरीके से आंदोलन, क्योंकि 2024 में भी इलेक्शन भी होने, उन लोगों को वादा उनका याद दिलाने के लिए कि जिन्होंने विदर्भ का, विदर्भ राज्य की कभी कभार मांग की थी, आज वो विदर्भ राज्य के विकास की बात कर रहे हैं।
नहीं, दो बातें हैं सर। एक तो पहले ही धोखाधड़ी कर चुके हैं, मुलजिम के पसरे पिरजे में खजरे हुए खड़े हो गए। विकास की बात कर रहे हैं, मैं आप देहात में चलो मेरे साथ, सिर्फ नेशनल हाईवे, हाईवे छोड़ा तो देहात के रू-, जो रूरल अप्रोच रोड है, जो, अ, एमडीआर है, ओडीआर है, उसकी क्या बदतर हालत है सर। और मुझे उनको वो बताने का ढंग अलग है। मैं 15 साल विधायक रहा हूँ, नाइन्टी, नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सेवन का बेस्ट पार्लियामेंट अवार्ड मिला हूँ। वो कोई चेहरा देख के नहीं देखा, परफॉर्मेंस देख के दिया है। और ह-, हम तो विधायक दो ही थे, इनकी तादाद काफी बड़ी है। इनके पास में डेवलपमेंट के लिए कुछ भी ये नहीं है। मैं ये बताना चाहता हूँ कि राज्य का बजट 4,03,000 करोड़ महसूली उत्पन्न है, उसकी खर्च वर्ष भर की खर्च है 4,27,000 करोड़, बजट डेफिसिट है छब्बीस, चा-, चौबीस हजार तीन सौ तिरपन करोड़ और इन पे कर्जा है 6,60,000 करोड़। अभी सप्लीमेंट्री डिमांड में इन्होंने 43,000 करोड़ का और एडिशनल कर्जा लिया है, 7,03,000 करोड़ का कर्जा हो गया। पिछले 2 साल बजट को 67% कोरोना की वजह से कटौती थी और इसका दुष्परिणाम यह है सर, 10 साल से अनुकंपा तत्व की नौकर भर्ती बंद है, 9 साल से क्लास 3 क्लास 4 की न-, नौकर भर्ती बंद है। 4 मई 2020 से मेडिकल एजुकेशन, पब्लिक हेल्थ और फार्मेसी छोड़े तो सब डिपार्टमेंट की नौकर भर्ती कंप्लीट बंद है।
मतलब दिखाना कुछ और क्या।
दिखाना कुछ और है। और 2,57,000 पोस्ट वैकेंट है और उसमें पुलिस की 49,000 है। इन्होंने सिर्फ 20,000 भरने के लिए पीडीएफडी ने फाइनेंस और, अ, ब-, प्लानिंग डिपार्टमेंट ने इजाजत है, बनती सर पोस्ट को उसको भी इजाजत नहीं है। तो <coughs> जो राज चार लाख तीन हजार करोड़ का अर्निंग है, खर्चा वह साल भर का भुगत नहीं सकता, और ऐसे हालत में छह लाख छह साठ हजार पहले और अभी सात लाख तीन हजार करोड़ का कर्जे का बोझ देता है, तो राज दिवालिया हो गया। और गांव में कहते हैं कि हाथी नहीं दमड़ी हटा गेली शेमड़ी, जब सफेद कपड़े खींचे खाली, मीठी मीठी बातों से किसी का पेट भरता नहीं सर।
दिखावा कर रहे हैं आपका ये। केदार साहब क्या कहेंगे कि कल का जो आंदोलन था, एक उत्साह और एक उमंग और एक जोश देखा गया, क्या बताने की कोशिश की 2024 में?
118 साल पुराना ये आंदोलन है, हम तीसरी पीढ़ी है हमारी। लोगों में एक जागृति थी कल के आंदोलन में, क्योंकि ये बार बार आंदोलन करने के बाद भी ये गूंगी बहरी सरकार सुन नहीं रही। गडकरी साहब जैसा नेता जिसने बोला था कि भी पचास हजार लोग लाओगे तो मैं भी इस आंदोलन में आऊँगा, इनके साथ दो लोग भी नहीं रहते, दस लोग भी नहीं रहते। मुझे मेरा उनसे विनती थी कि उन्होंने उस दिन आंदोलन में रहना था और देखना था कि लोगों में कैसी चावक आई है। आज किसान भूखा मर रहा है, जो जो लोगों को अनाज खिलाता उसके हाल खराब है, वो आत्महत्या कर रहा है, युवकों को बेरोजगारों को काम नहीं है और अलग विदर्भ लिए सिवा दूसरा इसमें पर्याय नहीं, ये जनता को मालूम हुआ। और हम घर घर जाके घर घर जाके, ये कुछ कल का आंदोलन यानी ऐसा नहीं है, करके आंदोलन में सौ खर्चे से लोग आए थे, खुद का खर्चा करके झोले झोले खांधे में डाल के दो दिन की भाकर खाने की लेके वो नागपुर में आए थे। हमारे कुछ कार्यकर्ता सात दिन से भूखे मरे थे, भूख भूख से मर रहे थे क्योंकि वो आंदोलन पे बैठे थे। लेकिन एक भी अफसर हमको वहाँ देखने नहीं आया, एक भी सरकार का आदमी वहाँ हमारी दखल लेने नहीं आया। ये लोग तीन राज्य में चुन के आने के कारण इतने मस्ती में मगरूर हो चुके हैं कि इनको लगता है कि अब ये छोटे मोटे आंदोलनों से अपना कोई बाल बाका नहीं कर सकता। ये कल के आंदोलन ने सिद्ध करके दिया कि नहीं, तुम तुम्हारे बेहोशी में ही रहो, हम हमारा आंदोलन करते रहे।
2024 की दस्तक मुकेश काफ़ी जोशपूर्ण रही, होश उड़ाने वाली रही, जिस तरह से मीडिया पब्लिसिटी रही, जिस तरह से आंदोलन का जो रूप रहा, क्या कहेंगे?
अभी विदर्भ राज्य आंदोलन समिति ने नारा दिया है, करो मरो या जेल में जाकर सड़ो, परंतु किसी भी हाल में विदर्भ राज्य निर्माण करना है। ये तो आज पहले ही पहले दिन की दस्तक थी, परंतु ये 2024 का अभी जो शुरुआत हुई है उसमें युवाओं में एक नया ऊर्जा निर्माण करने का काम किया गया है और ऊर्जा होने की वजह से आज आप देखेंगे आने वाले समय में युवा इस आंदोलन का चेहरा सामने आने वाला है, युवा खुद आने वाला है, क्योंकि युवा आज बेरोजगारी से त्रस्त है, युवाओं के पास नौकरी नहीं है, युवाओं के पक्ष में कोई बोलने को तैयार नहीं, युवाओं की जैसे किसानों की आत्महत्या हो रही थी उसी प्रकार से एनसीआरबी की अभी पिछले साल अक्टूबर में रिपोर्ट आई और उस रिपोर्ट में बताया गया कि उन्नीस सौ सड़सठ जो पढ़े लिखे युवा है, जिन्होंने ग्रेजुएशन किया है, जिनके पास डिग्रियां है, ऐसे जो रोजगार नहीं होने की वजह से जो हताशा में गए और उन्होंने आत्महत्या किया है। और आज नागपुर जो है ये क्राइम में सेकंड कैपिटल आ गया, पटना के बाद ये जो सेकंड क्राइम कैपिटल है, ये हमारे लिए शर्म की बात है। परंतु रोजगार न होने की वजह से युवा जो है आज क्राइम के ओर पे जा रहा है, पूरी तरह से निराश है। और उसको निराशा से निकालने के लिए एक ही उपाय है, स्वतंत्र विदर्भ राज्य। और उसी के लिए अगर स्वतंत्र विदर्भ राज्य होता है तो उसके सपनों की पूर्ति होगी, उसके हाथ को काम मिलेगा, आने वाला उसका भविष्य अच्छा रहेगा और जो उसे चाहिए वो सारा मिलने वाला है, जैसे उसके सपने हैं वो सब पूरे होने वाले हैं।
लेकिन नमो रोजगार की जब बात ये करते हैं तब बोलते हैं कि विदर्भ के नागपुर में अभी नमो रोजगार दो दिन का शिविर लगा इनका, तब बोला गया कि ग्यारह हजार सड़सठ लोगों को एक ही दिन में नौकरी दी है, क्या इसको खारिज करते हैं?
देखिए, सबसे पहले तो गडकरी जी ने जब 17 तारीख को केडी के कॉलेज के पास जो सभा चल रही थी उद्घाटन की, वहाँ उन्होंने 1 लाख लोगों को मिहान में रोजगार दिया करके वो बताया। तो मैंने उनको पूछा क्या आप मुझे 10,000 रोजगार दिखा दो वहाँ पर, तो उसी बात पर उन्होंने मेरा मुंह बंद करके मुझे इस शहर से बाहर किया, एक एक दो हज़ार चौबीस तक 15 दिन तक बाहर रखा। और ये सब झूठे आंकड़े बताते हैं। नमो रोजगार में जो भी रोजगार मिल रहा है वो अस्थायी रोजगार है, वो ठेकेदारों के हाथ के नीचे रोजगार मिल रहा है, वो तो आपको वैसे ही मिल रहा है। आप भाई क्वालिफिकेशन, आप पढ़े लिखे हैं, आपके पास डिग्री है, अगर आप किसी ऑफिस में अप्लाई करेंगे तो आपको बारह-पंद्रह हजार की नौकरी मिलनी चाहिए, उसमें कोई ये एहसान नहीं कर रहे हैं। ये सिर्फ उनको कुछ ठेकेदारों को सामने करके अपने वोट बैंक पक्का करने के लिए ये षड्यंत्र है। पहले युवा जिस ऑफिस में, मैं भी एक समय में डिग्रियां लेकर ऑफिस ऑफिस भटकता था तो रोजगार मिलता था, पर पक्की नौकरी नहीं मिल रही थी ना। और ये कौन सी पक्की नौकरी? ये नमो रोजगार के नाम पर पूरी तरह से ढकोसला है, ये कुछ नहीं दे सकते, ये अस्थायी नौकरी है। और ये कब आपको, अ, युवाओं को वहाँ से छोड़ के जाना पड़ेगा, उसमें कोई पैकेज ठहरा हुआ नहीं है, उसमें कोई के, दिन के घंटे ठहरे नहीं हुई है, वहाँ पर बंधुआ जैसा काम करना है और इन्हीं के लोगों के, इन्हीं के लोगों को कांटेक्ट देना है और इन्हीं के लोगों के हाथ के नीचे काम करना है। ये बंधुआ मजदूरी है कुल मिलाकर।
तात्या साहब क्या कहेंगे कि कल का जो आंदोलन था क्या जोश और होश उड़ाने वाला था?
देखिए सर, हमारे जो वामन राव जी चटप नेता है, उन्होंने ऐलान किया था कि भाई 31 दिसंबर को हमको विदर्भ राज्य लेना है, हमारा मिशन था। वो मिशन के तहत लड़ेंगे, जीतेंगे, लाठी गोली खाएंगे, लेकिन विदर्भ राज लेंगे, इसलिए आमरण उपोषण की घोषणा की। और 27 तारीख से नागपुर में और बुल्ढाना में आंदोलन शुरू हुआ। और हमारे यहाँ पे नागपुर में 15 लोग बैठे उपोषण को, उसमें से 11 लोग, कुछ लोगों की तबीयत खराब हो गई तो इसलिए 11 लोग आखिरी में आंदोलन में आखिरी तक रहे। लेकिन कल 1 तारीख को सबके चेहरे पे इतनी रौनक थी कि ऐसा नहीं लगता था कि भाई कोई 6 दिन से ये उपोषण पे बैठे हुए हैं। इसका मतलब है कि पूरे जुनून से बैठे हुए थे। बुल्ढाना में जो 7 लोग बैठे थे, मुकेश भाऊ भी उसमें थे, हमारे मुकेश मासुरकर जी युवा नेता, उनका भी चेहरा देख के या वहाँ के भी लोगों का चेहरा देख के ऐसा लग रहा पूरे जुनून के साथ में ऐसा कि आज ही मतलब पूरे फ्रेश है। उसके बाद ऐलान किया गया है कि भाई आज अपने को रास्ता रोको करना है, क्योंकि उसका कारण यह है कि छः पाँच दिन बैठने के बाद छठवें दिन तक के गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन का ना पुलिस डिपार्टमेंट का कोई ऑफिसर आया ना, क्योंकि मैंने कल मेरे को जब वहाँ पे था आंदोलन में तब मेरे को एसीपी ने पूछा कि बोले सर थोड़ा देखिए ना कुछ कर सकते क्या, तो मैंने 3 सवाल पूछता हूँ बोला आपसे, उसके जवाब दे दीजिए, उसके बाद मैं पूरे आंदोलन कार्य को बाजू हटाता हूँ। पहला सवाल पूछा कि सर आप एसीपी करके इसको विजिट दिए क्या 6 दिन में? बोले नहीं। कोई कलेक्टर साहब ने विजिट दिया क्या, उनका कोई रिप्रेजेंटेटिव आया क्या 6 दिन में? नहीं। कोई पॉलिटिशियन पालक मंत्री कोई आए क्या यहाँ पे? नहीं। सरकार की ओर से कोई आया क्या? नहीं। तो बोला आप अब 6 दिन का आंदोलन हम जो शांतिपूर्ण मार्ग से गांधी जी के तत्व पे चला रहे थे तो उसकी आपको दखल लेने की जरूरत नहीं पड़ी। जब हमने आंदोलन की दिशा बदली तो आप लोग यही चाहते हो कि शांतिपूर्ण तरीके से आंदोलन न करे जनता और पूरा उग्र होके जनता करे, इसलिए आप 2 मिनट में हाजिर हो गए। जैसे हम रास्ता रोकते आपके पास अब टाइम मिला, लेकिन आपके पास जब कल तक के हम आज सुबह तक बैठे थे तब टाइम नहीं मिला।
मतलब सड़क पर आने के लिए मजबूर किया।
तो सड़क पर आने के लिए आपने मजबूर किया, सरकार ने मजबूर किया हमें। हम तो अपना गांधी जी के मार्ग से चल रहे थे। ऐसी स्थिति में कल के आंदोलन में हमारी महिलाएं पूरी जोशपूर्ण रूप से आंदोलन किया, युवाओं ने किया, बुजुर्गों ने किया, सभी ने आंदोलन जोशपूर्ण किया। पूरा मेरे ख्याल से नागपुर के इतिहास में पहली बार आरबीआई चौक, यानी जो संविधान चौक है आज, वो संविधान चौक को 1 घंटा 20 मिनट के लिए रोका गया है। ये शायद पहली बार हुआ है पूरे नागपुर के इतिहास में आज तक का ऐसा आंदोलन जो विदर्भ आंदोलन समिति के लिए पृथक विदर्भ के लिए किया। इसलिए हमारे सभी जो विदर्भवादी है वो अभिनंदन के पात्र है। हमारे नेता है चटप साहब, अरुण भाऊ केदार है, प्रकाश पोहरे जी है, हमारे मुकेश मासुरकर है, रंजना मामर्डे जी है, ये सभी अभिनंदन के पात्र इसलिए है कि उन्होंने जो जोश दिया पूरे युवाओं को, महिलाओं को, पूरे बुजुर्गों को, उसके कारण से हमारा कल का आंदोलन जो वो सक्सेस हुआ। सरकार की गलती से, नाकामयाबी से कारण से हमको आंदोलन मजबूरन करना पड़ा, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। और हम अपना विदर्भ लेके रहेंगे और ये इस साल हम अपना विदर्भ अभी दिन 3 महीने के अंदर लेके रहेंगे, इलेक्शन के पहले किसी भी हालत।
सर चटप साहब, आपने धोखे की बात की, 1960 के करार की अगर बात की जाएगी तो उसकी भी होली जलाई जाती है, करार की कॉपियां जलाई जाती है।
1953।
हाँ, अ, 1953, माफ कीजिएगा। तो क्या लगता है इन सारी चीज़ों को देखते हुए, अ, ये धोखा आखिर वास्तव में क्यों दिया गया, किस लिए दिया गया, या राजनीति की सत्ता भोगने के लिए दिया गया?
ये तो सीधा ही है सर, इन्होंने चुनावी जुमला करके मतों की राजनीति की फायदा उठाया और जब पूछा गया कि आपने कबूल किया, लिख कर दिया क्या, तो वो बोलते हैं उतना छोड़ के बोलो। गडकरी साहब जैसा नेता बोलता है मेरे को कि हमने बोला कि मोदी का समय लो आप, हम चलेंगे मोदी को मिलेंगे, मोदी जी से बताएंगे कि भाई ये हमारी मांग एक सौ इतने सालों की है, उसको खत्म करो। तो वो बोलते थे मु-, मुझे कि मोदी जी के मिलने जाने के समय तेल लगा के जाओ। यानी स-, मैंने ये पक्का कहना है, सत्ता और संपत्ति में ये दुर्गुण है कि किसी भी आदमी के या संस्था के नाक के पास वो जाती है तो उसको क्लोरोफॉर्म यानी सूंघने का दवा देने की ज-, जरूरत ही नहीं पड़ती, आदमी बेहोश होता है, नजाकत आई जाती है। ये भला ही प्रभु राम का नाम लेके आए, ये मुंह में राम बगल में छुरी करके आए, इनमें भी कोई फर्क नहीं बचा। और इन्होंने प्रभु रामचंद्र का नाम लेना ही नहीं, क्योंकि ये अक्सर बताते पुरा-, पुराण में कि रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाई। और मराठी में कहावत है, बोले तैसा चाले त्याची वंदावी पाऊले, बोले तैसा न चाले त्याची चेंदावे चांगले।
आप 3 बार के विधायक रहे हैं, लेकिन विदर्भ राज्य की मांगों की अगर बात की जाए तो कुछ ऐसी लिस्ट है। 1962 में माधव श्रीहरि अणे, राजे विश्वेश्वरराव, अ, चंद्रपुर से लोकसभा के सांसद बने, जामवंतराव धोटे 1971 नागपुर लोकसभा, वसंत साठे 2003 विदर्भ के मुद्दे पर, बनवारीलाल पुरोहित ने भी एक बार नारा दिया था विदर्भ, विदर्भ के समर्थन में। तो क्या लगता है कि इतने सारे जब नेता विदर्भ राज्य के समर्थन में बने, ये सारी चीज़ों को देखे उसमें से आप भी एक है, आज तक विदर्भवादियों के प्रतिनिधित्व का जो दायरा होना चाहिए था स-, स-, संसद में या फिर सदन के अन-, अ, या विधानसभा में, वो क्यों नहीं हो पाया? कहाँ इस आंदोलन को, अ, ये किया गया?
अ, 1956 में कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट हुआ और ब-, ये नागपुर करार की बात ये, अ, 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 सेंट्रल गवर्नमेंट ने और पार्लियामेंट में संशोधन करके 371(2 का ये आर्टिकल उसको जोड़ा गया और उसमें एश्योरेंस दिया गया था कि सेंट्रल गवर्नमेंट विदर्भ, मराठवाड़ा और उस समय द्विभाषिक राज था, गुजरात का सौराष्ट्र और कच्छ यहाँ के लिए स्टैट्यूटरी बोर्ड बनाएगी और उस पर पॉपुलेशन के आधार पर निधि का बंटवारा है या, अ, उसका सुपरविजन है, उसका कंट्रोल है, महामहिम राज्यपाल उसके प्रेसिडेंट रहेंगे। इन्होंने छप्पन की घटना दुरुस्ती, जिसकी वजह से सिपेंड बेरार के अपने सब मध्य प्रांत और बेरार के लोग द्विभाषिक बम्बई राज में गए। अड़तीस साल चौरानवे तक ये बोर्ड नहीं बने करके तो हमारा बैकलॉग बढ़ गया, करके तो किसानों की खुदकुशी है, करके तो रोजगार नहीं मिला करके नक्सल हो रहे बच्चे, करके तो यहाँ पोल्यूशन हो रहा है। पूरी सिटी चंद्रपुर तो नंबर एक की पोल्यूटेड है, वहां सब लोग कैंसर जैसे आजारों से, हार्ट अटैक जैसे बीमारियों से त्रस्त है। और दूसरा ऐसा कि हमारे चार जनप्रतिनिधि कम हुए, एक एमएलए, एक एमपी कम हुआ, तो इन्होंने वादे किए, ये हुआ। सिर्फ दो ही आदमी ने कमिटमेंट के मुताबिक आखिर तक ये जंग लड़ी, क्योंकि विदर्भ नाग विदर्भ आंदोलन समिति 19 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन में बनी थी।
किया विदर्भ में, उससे इनके उन्नीस के चुनाव में मोदी की लहर होते हुए भी चौवालीस के उनतीस विधायक हुए, पंद्रह विधायक गिर गए।
हम द्विभाषिक राज में जाने के बाद राजे विश्वेश्वरराव है, लोकनायक अने हैं, इन्होंने यह जंग पार्लियामेंट में जाने के बाद भी सही ढंग से चलाई है और बाकी के बारे में बोलने का यही नहीं।
मैं दावे से बोलता हूं, यदि ये कोई
उसके बाद
बा, उसके बाद के नेता जैसे ही साइड चेंज सर्विस चेंज हो गई तो रात गई बात गई। और ये जो बोलते हैं प्रभु रामचंद्र का नाम लेने वाले, और इन इनको तो पूछने का बच्चा ही नहीं है। अभी अभी मैं ये बोलता हूं, वक्त इंसान पे ऐसा भी कभी आता है, राह में छोड़ के साया भी चला जाता है। इतने लोगों की बद्दुआ आप दुआ में बदल नहीं सकेंगे। और इसीलिए अब जो आदमी सोचकर ये चुनाव में आए, क्योंकि उनको आजादी का मतलब समझा है, और आजादी का मतलब यह कहता है कि दुखी मन मेरे सुने मेरा कहना, जहां नहीं चैना वहां नहीं रहना। तो ये जब समझा है लोगों को, तो लोग बेहयाए बनो, बेहयाई हजार बरकत है, ये सोच से कल के आंदोलन में आए।
केदार साहब, क्यों नहीं देना चाहते ये लोग पृथक विदर्भ? अगर आकलन की बात की जाए, आपके इतने साल के अनुभव की बात की जाए, तो कई सारे आंदोलन तो खड़े करते हैं हम, लेकिन कहीं ना कहीं जब हमारा प्रतिनिधित्व किसी पार्टी में चला जाता है तो उसकी लैंग्वेज बदल जाती है या फिर उसका उसके विचार बदल जाते हैं। क्या वजह रही इसको राजनीति?
इसका मेन कारण है कि विदर्भ के नेता, क्योंकि जो आदमी बंगले में रहता है वो फ्लैट में रहना नहीं चाहता, उसको नरीमन पॉइंट की हवा देखने मिलती, वो कभी विदर्भ नहीं बनेगा। दूसरी महत्व की बात, महाराष्ट्र के अंदर जो नियोजन बनता है, फाइव ईयर प्लानिंग बनता है, उस प्लानिंग के अंदर सबसे ज़्यादा पैसा जो है वो विदर्भ के नाम से दिया जाता है, क्योंकि यहाँ जंगल है, गढ़चिरौली वगैरह जहाँ जंगल है, जो बैकवर्ड एरिया है जहाँ जंगल है वहाँ सबसे ज़्यादा पैसा वहाँ की सरकार को मिलता है, उसका उपयोग ये लोग को करने मिलता है उधर। और दूसरी बात, महाराष्ट्र का नेतृत्व कैसा है, एक स्कूल कॉलेज एकाधे इसका अध्यक्ष बन गए, क्या ये कभी जिंदगी में दोबारा नाम नहीं लेते विदर्भ का। और ये कारण है कि विदर्भ का जो स्टेज है वो स्टेज यानी नेताओं को बड़ा बनाने का स्टेज है। जो लोग पार्टी से धुले जाते वो यहाँ पे, यहाँ पे आके स्वच्छ मुहिम बता के फिर से री एस्टेब्लिश होते हैं, वो भी एक कारण है। और इन कारणों के कारण नेताओं को विदर्भ बिल्कुल नहीं होना, लेकिन जनताओं को होना। हम घर घर जब जनता के पास पहुंचे, पॉम्पलेट दिए, तब उनका कहना था कि हाँ विदर्भ होना चाहिए। मतलब नेताओं से परे है और हर नेता बिका गया हुआ है। पच्चीस को
आ, युवा नेतृत्व कैसे देखता है इस सवाल को अगर किया जाएगा तो पिछले कुछ दरमियान विदर्भ के नाम पर काफ़ी सारे नेता बन गए, काफ़ी लोगों ने पलायन भी कर दिया विदर्भ के मुद्दे पर। आज जब सवाल पूछा जाता है तब जवाब नहीं मिलता। युवा नेतृत्व किस तरह से देख रहा है और किस तरह से लड़ रहा है?
एक्चुअल जो पलायन हुआ है और उस वजह से जैसे अभी साहब ने बताया कि चार आमदार एक खासदार कम हुआ और हमारी 2010 में 25 लाख जनसंख्या कम हुई है। और आज आप देख रहे हैं क्या, जब बच्चा जा रहा है नौकरी के लिए पूना और मुंबई में, यहाँ रोजगार की स्थिति नहीं है, तो उसके पीछे पीछे उसके माता पिता भी जा रहे हैं, तो उसका कोई दोष नहीं है क्योंकि यहाँ रोजगार ही नहीं है। आप यहाँ के जो आमदार और खासदार है वो इतने उदासीन है कि उनको लगता ही नहीं कि यहाँ के जनता का विकास करना चाहिए। एशिया की सबसे बड़ी जो पंचतारिका कारखानदारी जो है वो अपना ये बुट्टीबोरी है, वहाँ पर बारह सौ पैंसठ भूखंड है, पर बारह सौ पैंसठ भूखंड होने के बाद आज वहाँ पर सिर्फ 302 जो है कारखाने चल रहे हैं, बाकी सब बंद है। मिहान की हालत ऐसी है कि मिहान में अभी तक जो प्रोजेक्ट आने थे वो आए नहीं। बिजली इतनी महंगी कर दी साढ़े दस रुपए के हिसाब से। दूसरे स्टेट में जो बिजली है उद्योगों के लिए जो है वो साढ़े तीन, साढ़े चार, पाँच रुपए तक मिल रही है। तो कौन अपने यहाँ साढ़े दस रुपए में बिजली खरीद के यहाँ उद्योग लगा? आपको एकल खिड़की योजना भी नहीं है आपके पास, आप कुछ दे नहीं रहा है तो कोई उद्योगपति नहीं आ रहा है। और जब उद्योगपति नहीं आएगा तो जाहिर सी बात है यहाँ उद्योग बनेंगे नहीं, और उद्योग नहीं बनेंगे तो वो युवा जो है रोजगार के लिए पलायन करने वाला है। और आज विदर्भ का कोई भी नेता, आज इवन ये जो विधानसभा भरी तो विधानसभा में भी एक भी प्रश्न एमआईडीसी को लेकर, ये हिंगना एमआईडीसी हो, वाड़ी एमआईडीसी हो या पूरे विदर्भ की जितनी भी एमआईडीसी हो, वो जो ओसाड़ पड़ी है एमआईडीसी, उसको शुरू करने के बारे में किसी ने भी बोला नहीं, क्योंकि सब नेता जो है उदासीन है, उनको सिर्फ अपने आप को देखना है, उनको ऐसा लगता है मुझे कुछ मिल गया तो सब हो गया। परंतु आने वाला समय ऐसा है, युवा अब जो है उसके मन में जो चीड़ निर्माण हुई है कि मैं तो पढ़ा लिखा हूँ पर मुझे रोजगार नहीं है, मेरा भी हक है कि मुंबई और पूना के बराबर मैं भी तरक्की कर सकता हूँ, मैं भी दिल्ली के बराबर तरक्की कर सकता हूँ, पर उसको मौका नहीं मिल रहा है। पर वो खुद मौके की तलाश में अब उसके लिए एक ही उपाय बचा है, स्वतंत्र विदर्भ राज्य। और उसके लिए वो यहाँ इस आंदोलन में खुद आएगा, उसका नेतृत्व करेगा और वो छीन कर राज्य लेगा और ये राज्य का जल्द ही जल्द झंडा फड़कने वाला है, विदर्भ राज्य अलग होने वाला है।
तात्या साहब, जो सवाल था, हालांकि टोचने वाला सवाल था, बहुत से लोग बन गए, लेकिन बनते ही वो उन्होंने अपनी भाषा बदल दी, क्या कहेंगे?
सर देखिए, सबसे पहले तो 1956 में जब महाराष्ट्र विदर्भ को द्विभाषिक राज्य में लिया गया, तब क्या हुआ कि यशवंतराव चव्हाण जो थे तत्कालीन मुख्यमंत्री, उन्होंने सोचा कि अगर हम विदर्भ को नहीं लेते महाराष्ट्र में तो हम इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट किसी भी हालत में नहीं कर सकते, क्योंकि उसके लिए 33% जंगल चाहिए वो स्टेट के पास में, अगर इंडस्ट्री खड़ी करना है। उनके पास 22% जंगल है, अपने पास में 54% जंगल है इधर। तो वो सबसे पहली बात थी। दूसरी बात ऐसी थी कि यहाँ की जो उस टाइम जो जीडीपी था यहाँ का, मतलब प्रॉफिट में था 2.5 करोड़ से करीबन यहाँ का बजट, विदर्भ का बजट में प्रॉफिट में रहने वाला जो एरिया है वो विदर्भ था। तो उन्होंने देखा कि भाई जो एरिया में इतने सारे खनिज है, इतने सारे जंगल है, तो वो एरिया को हमारे साथ में जोड़ लेते हैं तो उनके रॉ मटेरियल पे हम अपने यहाँ उद्योग खड़े करेंगे। वही उन्होंने किया। बिजली यहाँ पैदा की, बिजली के दर उन्होंने अपने यहाँ पे सब्सिडी दी। उसका एक उदाहरण देता हूँ कि जिस दिन पंचतारांकित वसाहत करके एशिया की सबसे बड़ी वसाहत बुट्टीबोरी की निर्माण किए, उसी दिन कुरकुम करके एमआईडीसी है अपने बारामती के बाजू में जो दौंड तालुका के तालुका में, वहाँ पे वो 5 साल के अंदर पूरी एमआईडीसी भर गई। क्यों भरी? उसकी जो गवर्नमेंट कोई भी एमआईडीसी कब भरती है, उद्योजक कब जाता है, जब वहाँ फैसिलिटी मिलती है। तो वहाँ के एमआईडीसी में पूरी फैसिलिटी दी गई। जब सीएम थे शरद पवार साहब, उन्होंने पूरे तालुका तालुका में एमआईडीसी निर्माण की। शरद पवार साहब ने अपने एरिया के पूरे तालुका में उन्होंने फिर से सब्सिडी दी। वहाँ की पूरी एमआईडीसी आज हमारी जमीन लेके वैसी ही पड़ी हुई विदर्भ के 11 जिले के हर तालुका में एमआईडीसी की जगह है, जहाँ एक कारखाना दो कारखाने भी खड़े नहीं हो सके। उसका मेन रीजन क्या होगा, तो उन्होंने इरिगेशन के बारे में पूरा उनके पास में तेरह, अपने यहाँ 13% था, उनके 7% इरिगेशन था खाली, तो वो 7% को 103% पे लेके चले गए और हमारा सिर्फ 23% पे अभी इरिगेशन। इसका मतलब यह है कि भाई अगर उस टाइम हमारा एक मई 1960 को जब हम महाराष्ट्र में आए और उस टाइम अगर हमारे प्रोजेक्ट पूरे होते तो हमारे किसानों की हालत खराब अच्छी हो जाती आज, क्योंकि 3 फसल ले सकता जो किसान पश्चिम महाराष्ट्र में ले रहा है वही।
तीन फसल लेने के बाद अगर इंडस्ट्रियल ग्रोथ होती, हर तालुका में इंडस्ट्री खड़ी होती, तो वहाँ प्रोसेसिंग इंडस्ट्री खड़ी होती, प्रोसेसिंग इंडस्ट्री खड़े होने से रोजगार मिलते युवकों को। ये बाद में दूसरी बात, उन्होंने अपने यहाँ के रास्ते बनाए, जो पंद्रह हजार करोड़ का हमारा जो बैकलॉग आया रास्ते का, वो रास्ते का बैकलॉग कौन सा है? ग्रामीण विलेज रोड का है। अगर विलेज रोड अच्छे बनते तभी किसान के जो खेत में ले जाने के लिए जो इनपुट्स है, निविष्ठा है, वो पहुंचाने के लिए बहुत तकलीफ है आज भी। बाद में जो प्रोड्यूस निकलता है एग्रीकल्चर, वो लाने के लिए तकलीफ है मार्केट तक, मतलब गांव तक लाने के लिए, गांव में लाने के बाद फिर मार्केट तक ले जाने में, ये सब सुविधाएं उसी जमाने में हो जाती है अगर हमारा बैकलॉग निर्माण नहीं होता और पूरा पैसा और कम पैसे बजट में हो जाता था, जिसकी आज बजट की कीमत बढ़ चुकी है। उस दिन जो अजीत पवार जी ने बोला कि हमारा बैकलॉग खत्म कर दिए, तो बैकलॉग खत्म कैसा हो सकता है? क्योंकि उस टाइम का छियासठ हजार करोड़ का बैकलॉग इरिगेशन का और पंद्रह हजार करोड़ का रास्ते का बैकलॉग जो है वो आज करोड़ों में पहुंच चुका है। और वो बोलते कि हमने बैकलॉग खत्म कर दिया, तो बैकलॉग खत्म होता तो यहाँ के रास्ते की हालत, इरिगेशन प्रोजेक्ट एक से उकतीस जो अधूरे है वो पूरे हो जाते थे, गोसीखुर्द प्रोजेक्ट पूरा जाता था, कृष्णा खोरे को पूरा किया, गोसीखुर्द को छोड़ दिया। तो ऐसी स्थिति में हम लोगों को जो है विदर्भ के लोगों को रोजगार, सिंचन नहीं होने से आत्महत्या किसानों की, बाद में कुपोषण, ये सब चीजों के अंदर छोड़ के पश्चिम महाराष्ट्र के नेताओं ने पूरा पैसा लेके गए। शरद पवार साहब से मेरी बात हुई थी, उन्होंने एक सवाल पूछा, मैं, मैंने पूछा कि भाई सर हमारे यहाँ पे विदर्भ में, तो बोले हमने आपको सीएम दिए, तो मैंने बोला सीएम दिया सर बराबर है, कितने छियासठ आमदार का सीएम बनाया आपने, दो सौ बाईस आपके पास में दो सौ अट्ठाईस में से, तो अगर आपको मैं सीएम बनाता हूँ छियासठ आमदार का तो आप काम कर सकते क्या? कल दो सौ बाईस ने बोल दिया कि हम आपका समर्थन नहीं है, तो कल आप तो सीएम से गए, मतलब आप हमारे सीएम को आपने हमेशा डरा डरा के पैसा लेके गए यहाँ से, सिर्फ नाम के लिए सीएम दिया, नाम के लिए अर्थमंत्री दिए, क्योंकि फडणवीस जी भी जब अपनी मुख्यमंत्री थे तब भी उन्होंने वो पांच साल सीएम रहते हुए पैसा नहीं ला सके थे। अभी जब डेप्यूटी सीएम है तो हजार करोड़ रुपए नागपुर कारपोरेशन के लिए पहली बार ये पिछले ये बजट में आए। उन्होंने खुद ने बोला है कि हजार करोड़ रुपए मैंने खुद ने पहली बार लाया हूं नागपुर कारपोरेशन के लिए। तो कहने का मतलब मेरा है कि सीएम भी बनता है, लेकिन दो सौ बाईस आमदार का डर के कारण से वो बजट में तरतूद करने के बाद भी पैसा नहीं दे सकता। विदर्भ वैधानिक विकास मंडल बनाए, उसमें भी वही हालत, हर साल राज्यपाल डिस्ट्रीब्यूशन करके देते थे पैसे का, वो पैसे अलाट करते थे और मार्च फरवरी महीने में एफएमजी के अंदर फाइनल मॉडिफाइड ग्रांट के अंदर पूरा पैसा खींच के ले जाते थे, जो खर्चा नहीं होता ऐसे प्रोजेक्ट पे देके, और वो पैसा पूरा यूटिलाइज करते थे पश्चिम महाराष्ट्र में। उस कारण से पूरे आज इतनी स्थिति खराब है कि यहाँ के युवाओं को रोजगार के लिए बाहर जाना पड़ रहा है और ये अपने जो शहर है वो पूरे वृद्धाश्रम बन चुके हैं।
ऐसी स्थिति में अभी विदर्भ राज्य ये एकमेव पर्याय है खाली, इसमें विदर्भ राज्य मिले सिवा ये सब स्थिति से हम उभर नहीं सकते।
चटप साहब, आर पार की लड़ाई है 2024 के लिए, क्योंकि चुनाव भी है, चुनाव का दौर रहेगा। बताना है कि विदर्भ राज्य नहीं दोगे तो हश्र कुछ और हो सकता है।
ये तो परिणाम पहले उन्होंने भुगता है। चौदह में जब गडकरी साहब ने लिख कर दिया था हम आते हैं सत्ता में, ये नेशनल प्रेसिडेंट के हैसियत से बीजेपी के, और बीजेपी लीडिंग पार्टी थी एनडीए में, उन्होंने लिख कर दिया था हम हम सत्ता में आते तो राज करेंगे। इन्होंने दूसरा ये भी लिख कर दिया था कि मैं कसम खा के बोलता हूं, यदि आप मुझे सांसद बनाओगे नागपुर से तो मैं पार्लियामेंट में यह मुद्दा अक्सर उठाऊंगा। और आज बोलते हैं कि उतना छोड़ के बोलो। और ये हमारी ये ये मैं आपसे आपको जिम्मेदारी से बोलता हूं, चौदह से चौदह के पहले इनका वादा और चौदह से उन्नीस में हमने जो जागर किया विदर्भ में, उससे इनके उन्नीस के चुनाव में मोदी की लहर होते हुए भी चौवालीस के उनतीस विधायक हुए, पंद्रह विधायक गिर गए। मैं दावे से बोलता हूं, यदि ये कोई बेईमानी करते, ठगी करते हैं, तो इनका इनकी मुर्गी चौबीस के चुनाव में अंडा भी नहीं डालेगी।
मुकेश, क्या कहना चाहोगे, ये दस्तक है?
आने वाला जो चुनाव है वो बहुत महत्वपूर्ण रहेगा और युवाओं के वोट उसके लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। और युवा जो है इस बार विदर्भ के नाम पर ही वोट डालने वाला, और बीजेपी को अब घर में बैठा लेंगे, क्योंकि ये दस साल सत्ता में रहते हुए इन्होंने विदर्भ के लिए कुछ नहीं किया, विदर्भ के लिए निधि नहीं लाया, विदर्भ के लिए इंडस्ट्री खड़ी नहीं की, युवाओं को रोजगार नहीं दिया। तो जरूर है कि युवाओं के मन में जो दिमाग में जो चल रहा है, जो नया वोटर है, जो अठारह साल से पच्चीस साल के बीच का जो वोटर है, उसके दिमाग में यह है कि भैया रोजगार नहीं है, तो चाहे वो नमो रोजगार दे या कुछ भी दे, पर वो रोजगार नहीं है, इसी वजह से वो इनको अब अंडा भी नहीं मिलने वाला, ये पक्की बात है।
केदार साहब क्या कहेंगे, दस्तक है ये 2024 के इलेक्शन को देखते हुए विदर्भवादियों की?
सर, हम हमारी एक विंग जो है विदर्भ राज्य आंदोलन समिति की, ये सिर्फ आंदोलन करती है, इसमें सारे पक्ष के लोग हैं। लेकिन हमारे जो दिवंगत नेता रामभाऊ जी नेवले, इनके ध्यान में आया कि विदाउट बैलेट का सपोर्ट लिए ये वी कैनॉट विन, तो उन्होंने जय विदर्भ पार्टी की निर्मित की, जिसका राष्ट्रीय अध्यक्ष मैं खुद हूँ। और एक तरफ से हमारा हमारी लड़ाई जारी रहेंगी और दूसरी तरफ से हमको सपोर्ट देने वाले जो लोग रहेंगे, जो विदर्भ की बात करेगा वही विदर्भ से पे राज करेगा। जिसके मैनिफेस्टो में विदर्भ लिखा होगा, उस हमारी उनसे सूचना रहेगी कि उन्होंने ही विदर्भवादियों को वोट देना चाहिए। इसलिए दूसरी बैलेट पेपर से भी हमने एक विंग तैयार की हुई है, जो विंग इस चुनाव में 2024 के कामयाब रहेगी।
मते क्या कहेंगे, दस्तक है 2024 के इलेक्शन?
जी बिल्कुल दस्तक है। देखिए, पहले ये जो विदर्भ था ये कांग्रेस के साथ में था, उन्होंने धोखा दिया विदर्भ के मुद्दे पर, विदर्भ नहीं बनाया। उसके बाद 2010 में बीजेपी वालों ने आश्वासन दिया कि हम इसको विदर्भ बनाएंगे अगर हम सत्ता में आते हैं तो। ये देवेंद्र फडणवीस जी बोला था कि मैं शादी नहीं करूंगा, उन्होंने खामगांव से आमगांव तक के यात्रा निकाली, उसमें मुनगंटीवार जी साथ में थे उनके, सुधीर मुनगंटीवार जी। गडकरी साहब ने भी, साहब ने बताया हमारे कि भाई गडकरी साहब ने भी बोला था कि मैं अगर सत, हम लोग सत्ता में आते हैं तो हम पूरा विदर्भ के लिए मैं लड़ूंगा या विदर्भ लेके रहूंगा या विदर्भ राज्य देंगे हम। इन्होंने वो उसका पालन नहीं किया, वो आश्वासन का कांग्रेस ने नहीं किया, उसने सत्ता से बाहर हो गए वो विदर्भ से। इन्होंने आश्वासन दिया, उसके बाद में 44 विधायक आए यहाँ पे, उसके बाद उन्होंने मुद्दा छोड़ दिया, 29 पे आए और अभी इसके पूरे अंडे पे जाएंगे। हमारे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष है अरुण केदार जी, इन्होंने जो बोला हम बैलेट के थ्रू विदर्भ लेंगे, तो अभी का एक रिपोर्ट गया हुआ है एलसीबी सीबीआई का गवर्नमेंट को एक 3 महीने पहले का कि 15% वोट जो है वो विदर्भ राज्य आंदोलन समिति के लोगों ने कम कर दिए बीजेपी के, और 10 की 10 सीटें विदर्भ के अंदर में गिर सकती है। ये रिपोर्ट तो हो गया पुलिस डिपार्टमेंट का, लेकिन उन्होंने जो सर्वे किया तावड़े साहब के नेतृत्व में, उसमें भी ऐसा रिपोर्ट गया है कि यहाँ की सीटें पूरी की पूरी गिर सकती है अभी अगली बार विदर्भ के अंदर में एमपी की, और एमएलए की तो अंडा ही मिलेगा इनको। इसलिए ये पूरी विदर्भ के विदर्भ आंदोलन समिति के तरफ से आंदोलन के जरिए जय विदर्भ पार्टी के तरफ से बैलेट के थ्रू पूरी दस्तक दे रहे और इनके 10 के 10 एमपीज और 62 में से जो 29 एमएलए है वो 29 में से पूरा अंडा हो जाएगा। इतनी आपको मैं पूरी बात 100% बताता हूं। ये दस्तक हमारी कल के जो आंदोलन है वो दस्तक पूरी दे चुके हैं हम लोग।
तो विदर्भवादियों की दस्तक थी जो कल के आंदोलन से जुड़ी हुई थी और देखा जाएगा तो तमाम विदर्भ राज्य समिति से जो जुड़े हुए कई सारे नामी चेहरे, कई युवा चेहरे, कई बड़े चेहरे हमारे साथ इस वक्त चर्चा कर रहे थे। बात हो रही थी विदर्भ की बात में विदर्भ राज्य आंदोलन समिति के आंदोलन की। 2024 लग चुका है और 2024 में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं और साथ में विधानसभा चुनाव भी आएंगे, कारपोरेशन के चुनाव में। ऐसे में विदर्भ राज्य आंदोलन समिति का ये जो आंदोलन है सही में राजनेताओं के लिए कहीं ना कहीं एक जो 2024 का जो इलेक्शन है वो किस ओर करवट बदलता है। फिलहाल विदर्भ राज्य आंदोलन समिति के सदस्यों से बात हो रही थी। वामन राव चटप थे, मुकेश मासूरकर थे, हमारे मते साहब थे, अरुण केदार जी थे, सभी वरिष्ठ हैं और युवा नेतृत्व के साथ में बातचीत हो रही थी, एक चर्चा हो रही थी विदर्भ के बाद विदर्भ राज्य के साथ। तो बने रहिए हमारे साथ में, देखते रहिए VKB न्यूज़। नमस्कार।